हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चनल में तो पिछले कुछ वीडियोस में हमने बात करी है बीटीसी की किस तरीके से बीटीसी आगे बढ़ रहे है और उसी की वज़े से अभी ओड्ड कोईंस, मीम कोईंस बहुत अच्छा प्रॉफिट दे रहे हैं already देखा रहे तो अगर मीम कोईंस प्रॉफिट देना शुरू कर दे तो अव्यस सी बात है कि जो अच्छे ओड कोईंस है तो वो पीछे नहीं अटने वाले जहां फ्रेंड्स ICP 10 डॉलर क्रॉस कर चुक है और ICP की इतनी ज़्यदा हाई बनी है अभी अगर आप ट्विटर के उपर जाओगे एक्स के उपर जाओगे तो आपको ICP टॉप ट्रेंडिंग में देखेगा क्योंकि ICP ने 10 डॉलर का जो माक है वो ब्रेक कर दिया है आज से कुछ दिर पहले ये 4 डॉलर के आसपर चल रहा था और अभी इसकी वैल्यू 11-12 डॉलर तक पहुंच चुकी है इसका जो वॉल्लम 24 आज का वो 2-200% से भी उपर जा चुक है मार्केट कैप इसका 55% से भी जाला बढ़ चुक है और वीडियो का भी से लाइक कर तो चैनल पर पहली बारे तो प्लीज सब्सक्राइबर के बेल अगन दबालीजिए और इसी के साथ हमारे टेलकरम को जोईन कर लीजिए आप सर्च कर सकते हैं आफर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहां पर मैं हर एक अपडेट सबसे पहले डालता हूँ BTTC, तो BTTC के हम पिछले कुछ वीडियो से में भी बात कर चुके है, BTTC, BitTorrent के नाम से प्रोजेक्ट है, इसके सबसे बड़ी अप्डेट अभी तक आई थी, वो था कि इसका जो Tron Chain Main है, क्योंकि Tron के अंडर ही BTTC है, BitTorrent प्रचेस किया गया था Tron के द्वारा ही, और जब भी Tron में एक बड़ा कुछ भी अप्डेट आता है, कुछ भी न्यूज आती है, तो उससे Tron एको सिस्टम में जितने भी कोई साते हैं, चाहे वो BTTC हो, चाहे वो Sun Coin हो, या फिर Wing Coin हो, या फिर Ape NFT हो, तो किसी भी तरह के कोई जो Tron एको सिस्टम में आते हैं, वो हमेशा बहुत बड़ा प्रॉफिट देते हैं, तो अभी इसकी लगातार बड़ी से बड़ी अपडेट्स आ रही हैं, अगर आपने जानते तो BitTorrent है खुद का अपना ब्लॉक्चेन है, पहले कहा था कि यह Tron ब्लॉक्चेन के उपर था, लेकिन अभी BitTorrent का खुद का ब्लॉक्चेन होन तो हमारे कुछ पिछले वीडियो में कमेंट भी आये थे, बहुत लोगों ने पुछा था कि Tron कब चलेगा, Tron का कब कहा बनेगा, तो Tron आप अप अल्रीडी चेक कर सकते है, Tron की जो अभी इस वक्त Market Cap के इसाब से जो पोजीशन है वो आप खुद अभी चेक कर सकते है, व वो सबसे ज़्यादा Tron Blockchain के उपर ही ट्रेक्ट किया जाता है, या फिर उसकी उपर ही ट्रांजेक्ट किया जाता है, तो BitTorrent ने यहाँ पर क्या किया है, कि इन्होंने BTIP54 लाँच किया है, जिसके उपर Apps, Nodds बिल्ड किया रहे है, Nodds को यहाँ पर रन किया जा रहे है, औ वो है BTFS V2.3.4, इससे जो optimization और भी ज़्यादा बढ़ाई गिया है, ब्लॉक्चेन की, और Tron ने एक बहुत बड़ा event भी ऑर्गनाइस किया है, जो कि BitTorrent ने साथ मिलकर किया है, जो है Thanksgiving Giveaway, जो 20 September को होने वाल है, आज से 3-4 दिन के बाद होने वाल है, तो सबसे बड़ी update ह मैंने आपको पिछले कुछ दिनों के अंदर भी बताई थी, कि Tron अपना giveaway लेकर आ रहे है, और ये आपको मैंने एक दो दिन पहले बढ़ा दिया था, उसके बाद जस्मिन सन ने यहाँ पे एक announcement करी थी, एक तो ये सबसे बड़ा update है, उसी के साथ साथ जो BTFS के जो miners है, व आज के दिर आप टॉप केनर्स में देखोगे, तो आज भी आपको ये दिख जाएगा, कि BTTC इन में से एक है, औरेडी BTT ने यहाँ पे 606 में से एक 0 कम कर लिये, क्योंकि पिछले साथ देनों के अंदर भी इन्हों ने 30% से भी ज़्यादा profit दिये, तो ये हमारा सबसे पहल कोईन था, जो कि हमने deeply discuss किया है यहाँ पे, लेकिं दूसरे कोईन की बात करें, तो यहाँ पे दूसरा कोईन हमारा है ICP, तो ICP आपको आपको आज़री में आप पुता दिया है, कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, एक्स की उपर आप जाओगे तो वहाँ पे आपको ICP की बात ही सेने की हर जगा पे, लेकिं ऐसा नहीं कि यह सड़ली ग्रो हुआ है, यह जब 4-5 डॉल्टर के आज़री में तर तब से इसकी हाइप लगा तर बनने शुरूई, और धीरे धीरे 5-6-8-10 डॉल्र तक पहुंचता हुआ, अभी 11 डॉलर भी उपर चल रही थी, लेकिं सड़ली इसकी वेलू नीचे भी आई, इसको डिफिनीटी के नाम से भी जाना जाता है, या फिर डिफाइनिटी या फिर इंटरनेट कम्प्यूटर के नाम से भी जाना जाता है, और यह भी वन अफ ता मोस्ट एडवांस ब्लॉक्चेंस में से ए एक है, तो यहाँ पर अभी BTT के बाद मैं यहां पर बात पढ़ना चाहता हूं, वेब 3 में, तो वेब 3 की बात करें, तो ICP वन अफ ता बेस्ट वेप 3 प्रोजेक्ट में से एक है, और यहाँ पर इन्हों ने खासकर यह भी लिखा कि वेब 2 कमपैटीबल है, यानि कि वेब बड़ा प्रोफित मिलने वाले, अभी हम अगले कोईन की बात करने वाले, नेक्स्ट मारा कोईन है, फाइल कोईन के नाप से, अगें अनदर वेब 3 बेस्ट कोईन, तो यहाँ पर एक और चीज़ बता दू, जैसकी मिन आपको बताया था कि Tron ecosystem में सारे कोईन से कथी करते हैं, तो वेब 3 कोईन में भी ऐसे ही रैली आती है, अभी आप देख सकते हैं, फाइल कोईन भी लगातार रैली पकड़ रहे हैं, तो अभी सिरफ शुरुआत हुए फाइल कोईन की, I hope कि आपने फाइल कोईन बाई क्योंगा होगा, क्योंकि मैंने पिछले जो बेर मार अभी आपने बाई नहीं किया, तो बहुत पश्टा होगे इसके बाद, क्योंकि वेब 3 में सबसे बड़ा प्रजेक्ट अगर कोई है, तो वो फाइल कोईन ही है, तो यहाँ पे इनका जो TVL वो भी 165 मिलियन डॉलर से उपर चला गया, जिसमें बोला जा रहा है कि 45% मन्तली ग्रोथ हिनोंने पाई है, नेक्स मारा जो प्रोजेक्ट है, ये भी वेब 3 पेस प्रोजेक्ट ही है, ये है हमारा कॉस्मोस, तो कॉस्मोस भी एक ऐसा समय था, जब इसकी वेली बहुत ज़्यादा नीचे गई थी, तो यह भी आपको प्रॉबली 5-6 डॉलर के आस्परस वा करने का मौका मिलता है, तो इसको ग्रैब कर सकते हैं आप, और इसमें अगर हम और टाइम हाई देखे तो लगबग 44 डॉलर के आस्परस गया था, यान कि काफी सारी चेंड से दूसरी चेंड पर यहां पर ट्रांसवर्स किये जाते हैं, तो यही रीजन है, अगर कोई भी न क्यों चूज करने वाले, इसी को क्यों अडॉप्ट करने वाले, और इस क्यों पर बड़े से बड़े प्रोजेक्ट बन चुकी हैं, तो आज के दिन आपको शाइदे इंटर चेंड समझ नहीं आया का, लेकिन जब मैं वेब 3 की बात करता हूं, तो BTTC भी उसी में आता है, व मारा पांचवा जो कोईन है, यह है अवलांच, अवलांच शायद मुझे बताना ने चाहिए, क्योंकि अल्रेड़ी यह अगर हम एक महीने की बात करें, तो लगबग 20 डॉलर से 40-50 डॉलर तक पहुंच चुके हैं, लेकिन फ़न आफ ता मोस्पांसिंग प्रोजेक्ट है, अल्रेड़ी लगबग 90-100% का प्रोफिट दे चुका है यह अल्रेड़ी, लेकिन यह सिरफ एक महीने के अंदर आए, बुल मार्केट के अभी बिलकुल नई शुरुआत है, इसलिए आपको फिर से बता रहा हूं, क्योंकि इसका ओल्र टाइम हाई 13-14 डॉलर तक करणों है, क्रडानों के उपर सुलाना, XRP, BNB, तो टॉप 10 ओर्ट कोई में होना एक बहुत बड़ी बात है, पोर्कार ओर्ट को, ट्रॉन को, पॉलीकॉन को ओल्रेड़ी पीछे छोड़ कर यहाँ पर एवलांच आ गया है, तो एवक्स इसका कोईन है, तो एवक्स को आप बाय करें, जब भी BTC में क्रेक्शन आती है, थोड़ी-थोड़ी क्वाटिटी बाय करते रहें, यह DC करते रहें, क्योंकि एवलांच जैसा कोईन हाथ से अगर एक बार निकल गया, तो फिर Ethereum जैसे कोईन बन जाएगा, जो कभी भी हाथ में नहीं आने वाला, क्योंकि एवल समय में हर एक प्रोजेक्ट यही ट्राई कर रहें, कि वो बोस्ट एडवांस बने या फिर फीचर कुरूब बने, ताकि आने वाले समय में उनको कोई भी ऐसी दिक्कत ना आए, हमेशा स्केलिबिल्टी बनी रहें, अब एवलांच का यहाँ पर फोकस गेमिंग के उपर भी यार है, गेमिंग ओन एवेक्स के नाम से इन्होंने कैमपेइन लाँच करी है, जो कि बहुत बड़े लेवल पर लेके जाने वाए 2024 वी, तो यही थे हमारे 5 कोई अगर आपको किसी और और के बारे में कोई भी इंफोमेशन चाहिए, नीचे कमेट कीजिए, मैं नेक्स वीडियो में कवर करने की ज़रूर कोशिच करूँगा, और बरना मैं डाल दूना हमारे टेलग्राम के उपर, वाफट अफिशल के उपर, इसर्च भी ज़रूर करें, कोई भी कोईन है, उसमें थोड़ा और डीपली जाएं, थोड़ा और टेक्निकल नेलसीज भी करें या फिर फंडमेंटल नेलसीज भी करें, I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करते होगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के दबा लीजे, ये वीडियो देखने के लिए धान्यवाद,